भोचपुरी फिल्मों की मसहूर अभिनेत्री पूनम दिवे आज किसी पहचान की मोहताज नहीं है। यूटूब पर इनकी वीडियो पर लाको व्यूज आते हैं। आज इनकी पॉपलर्टी किसी बॉलीबूर्ट सितारों से कम नहीं है। साथ ही साथ इनके इंस्ट्राग्राम, फेस्बुक पर इनने लाको लोग फॉलो करते हैं। क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियो अपने एक चैनल पर लाता रहता हूं। तो इनका जन्म 8 फरवरी 1990 को उत्तर प्रदेश के इलहाबाद में एक ब्रहमण परिवार में हुआ था। इस तरह से इनकी वर्तमान आईउ 30 वर्स की है और इनकी हाइट 5 फूट 7 इंच है। इलहाबाद में जन्मी पूनम दूबे, वर्तमान में मुंबई में राती हैं। और इनके माता पीता के बारे में अभी तक कोई जानकारी उपलब नहीं है। लेकिन इनका एक भाई है जिसका नाम परलाद गौतम है। इनकी अभी तक साधी नहीं हुई है और इनके बॉइफरेंड के बारे में कोई जानकारी इपलब नहीं है। अभी तक या सिंगल है। या भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की करिना कपूर कही जाती है। यदि बात करते हैं इनकी एजूकेशन की तो इन्होंने अपनी स्कूली सिच्छा महिला सेवा सदन इंटर कॉलेज इलहाबाद से पूरी की है। आपको बता दे कि पूर्णम दुवे ने कभी सोचा भी नहीं था कि या कभी एक्टरिस की रूप में अपना करियर बनाएंगी बल्कि यह बच्पन से एयर होस्टेज बनना चाहती थी। यह इलहाबाद इंटर्शिटी से अपना ग्रेशन की पढ़ाई के दोरान ही टीवी चनलों के लिए कई बिग्यापनों में काम करने लगी। और ग्रेशन के बाद पूर्णम पांडे मुंबाई के कई सिरियल में आडिशन दिया। तभी इननी की मुलाकात एक भोछपुडी फिल्म डیरेक्टर से हुई और इन्होंने पूर्णम को एक भोछपुडी फिल्म में ऑफर दे ढला है। इस तरह पूर्णम ने साल 2014 में भोछपुडी फिल्म जोजीता वही सिकंदर से डेबियू किया। इस तरह से पूनम दुबे को भोचपुरी फिल्मों में आइटम सौंग के लिए बहुत से अफर आने लगें। इन्होंने जोजीता वही सिकंदर हमार फर्ज बाबा रंगीला हम है जोड़ी नमबर वन रंगदारी टैक्स चनाज जोर गरम सहित लगबग 35 भोचपुरी फिल्मों में काम किया है। आपको बता दे कि पूनम दूबे ने मिस इलहाबद का फॉर्म भरा और सलेक्ट होकर इलहाबद का ताज अपने नाम किया। इसके बाद यह मिस यूपी की फाइफ कंटेस्टेट की रूप में भी सामिल रही है। अब मैं इनके कुछ भोचपुरी के प्रसिद फिल्मों के नाम बता देता हूँ आपको तो पहला है जो जीता वही सिकंदर इसके बाद हमार फर्ज, काट के रख देहब, जनम, इंतिकाम, ये मोहपते, हम है जोडी नंबर वन, बहुरानी, रंगदारी, टेक्स, हम है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियो अपने इस चैनल पर लगता रहता हूँ और दोस्तों यदि आप किसी और की बायोग्राफी के बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में उनका नाम अपने इस चैनल पर लाइक हैं